नमस्कार छात्रों, Rci Defence Academy की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। मेरा नाम महेश सिंह शेखावत है। मुझे नौ साल हो गए हैं भारतीय थल सेना, वायुसेना, जल सेना के छात्रों को पढ़ाते हुए। एक हज़ार के आसपास सेलेक्शंस हुए हैं जिन बच्चों को मैंने पढ़ाया है, और लगभग सीकर, जयपुर, चंडीगढ़ की जो प्रतिष्ठित संस्थानों में मैंने पढ़ाया है। तो दोस्तों, मैं एक, एक टॉपिक आपके सामने रखता हूँ, हाइट एंड डिस्टेंस, जो एनडीए में भी जिसके दो क्वेश्चन फिक्स हैं, नेवी में भी जिसके क्वेश्चन आते हैं, एयरफोर्स में भी आते हैं। तो हम उस टॉपिक को लेके चलते हैं, हाइट एंड डिस्टेंस। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि हाइट एंड डिस्टेंस एक टॉपिक है जिसमें ट्रिग्नोमेट्री का यूज होगा, जो इलेवेंथ क्लास में या टेंथ क्लास में आपने पढ़ी है। तो सबसे पहले हाइट एंड डिस्टेंस के बारे में समझते हैं कि इसमें, इस कहाँ पे यूज आती है, किस तरीके से इसके क्वेश्चन सोल्व किए जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि इसमें दो टाइप के एंगल्स काम में आते हैं। ओके, एक एंगल ऑफ एलिवेशन, एक एंगल ऑफ डिप्रेशन। यानी एंगल ऑफ एलिवेशन, देखिए सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि हम जब ऊपर की तरफ देखते हैं, हम जब ऊपर की तरफ देखते हैं तो हमारी एक आई के हॉरिजॉन्टली एक लाइन बन जाती है, और जिस ऑब्जेक्ट को हम देखते हैं एज एन ऑब्जर्वर, तो फिर वो हम ऑब्जर्वर हो जाते हैं और वो ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट से हमारी आई कनेक्ट हो जाती है, और उसके बेस पे हम लोग हाइट एंड डिस्टेंस के तमाम क्वेश्चन सोल्व करते हैं। देखिए, सबसे पहले इसका कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं हम लोग, एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मैं इस टॉपिक को लेके चलता हूं। एंगल ऑफ एलिवेशन, उन्नयन कोण, एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है। आ, मैं इंग्लिश में इंग्लिश में लिखूंगा डेफिनेशन, मैं आपको हिंदी में एक एक चीज़ बताऊंगा, ठीक है। When an any observer see the object, see the object in upward direction and angle made on its eye is called angle of elevation.
ठीक है, यानी कहने का मतलब ये हो गया कि एंगल ऑफ एलिवेशन होता क्या है, जब भी कोई ऑब्जर्वर, जब कोई प्रेक्षक ऊपर की तरफ देखता है तो उसकी आंख पर जो कोण बनता है, यदि हम इसको समझें इस तरीके से, ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन है और ये कोई, ये प्रेक्षक है दोस्तों, ये ऑब्जर्वर है और ये ऑब्जेक्ट है, ये कोई वस्तु है और यहाँ से ये ऑब्जर्वर इसको ऑब्जर्व कर रहा है। तो ये जो एंगल, ये तो हाइट हो गई इसकी, ये जो एंगल इसकी आई पे बना है थीटा, इसे कहते हैं angle of elevation, angle of elevation, यानी ये होता है उन्नयन कोण। और इस उन्नयन कोण के बेस पे हम लोग height, the distance of the foot, ये सारी चीज़ें निकालते हैं। देखिए ट्रिग्नोमेट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रिग्नोमेट्री के एलिमेंट्स को यूज करके हम सारे क्वेश्चन सोल्व करेंगे। अब हम लेते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन, इसका सेकंड। देखिए angle of elevation, angle of depression को हिंदी में बोलते हैं अवनमन कोण। ठीक है, मैं आपको इसकी डेफिनेशन बताता हूं कि when an any observer, when an any observer see in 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 downward direction, any observer see in downward direction, then angle made on its eye is known as angle of depression. मतलब जब कोई प्रेक्षक ऊपर से नीचे की तरफ देखता है, जब कोई प्रेक्षक ऊपर से नीचे की तरफ देखता है तो जो उसकी आंख पर जो कोण बनता है, जो आंख पर जो एंगल या कोण बनता है उसे कहते हैं अवनमन कोण। इसका पिक्चराइजेशन करते हैं। देखिए सपोज करिए कि यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, प्रेक्षक सॉरी ऑब्जर्वर है और वो नीचे की तरफ देख रहा है, यहाँ ऑब्जेक्ट है, यहाँ कोई वस्तु मान लीजिए, और ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमने ड्रॉ की, ये जो एंगल बनेगा थीटा, ये होगा एंगल ऑफ डिप्रेशन। ओके, अब आप बात करते हैं, देखिए जब ऊपर से नीचे की तरफ देखा, नीचे से ऊपर की तरफ और ऊपर से नीचे की तरफ, इसमें देखिए ये एंगल था एंगल ऑफ एलिवेशन, ये था उन्नयन और ये है अवनमन।
देखिए एक उन्नयन कोण और एक अवनमन कोण आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, लेकिन आपको यहाँ एक mathematics का एक छोटा सा रूल समझ में आया होगा जो बहुत पहले बचपन में पढ़ा होगा कि एंगल ऑफ एलिवेशन और एंगल ऑफ डिप्रेशन ये दोनों एकांतर कोण है, अल्टरनेट एंगल है, और ये क्या होंगे, दोनों बराबर होंगे। तो जब भी आप क्वेश्चंस करेंगे तो आप angle of elevation treated as an angle of depression and angle of depression treated as an angle of elevation. Questions में इसका हम लोग यूज करके आपको बताते हैं कि किस तरीके से ऐसे क्वेश्चन सोल्व किए जाते हैं। ठीक, देखिए दोस्तों, एंगल ऑफ एलिवेशन और एंगल ऑफ डिप्रेशन, इससे रिलेटेड मैं कुछ बेसिक क्वेश्चंस लेता हूँ। आ, आ, कुछ क्वेश्चंस मैं हिंदी में लिखता हूँ। एक पतंग की डोर की लंबाई 200 मीटर है तथा पतंगबाज इसे 30 डिग्री पर उड़ा रहा है, तो वह पतंग कितनी ऊंचाई पर उड़ रहा है? ठीक है, ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि भाई एक पतंग उड़ा रहा है कोई व्यक्ति और पतंग उड़ा रहा है और उसकी जो डोर है वो 200 मीटर लंबी है और हमसे पूछ ये रहा है कि कितनी ऊंचाई पर वो पतंग उड़ रहा है। तो हम लोग सॉल्यूशन लेते हैं। देखिए देखिए सबसे पहले हम लोग एक बात करते हैं कि यहाँ पे ये पतंगबाज, पतंगबाज को मैं एक पॉइंट ऑब्जेक्ट मान रहा हूँ, ठीक है। यहाँ ये पतंगबाज है और ये पतंग उड़ा रहा है कितने, 200 मीटर की डोरी के साथ, यानी उसकी डोरी है 200 मीटर की और हॉरिजॉन्टली ये 30 डिग्री का एंगल यहाँ बन रहा है और हमसे ये पूछा गया है कि इसकी हाइट कितनी है। ठीक है, हाइट हमसे पूछी गई है। तो सबसे पहले तो आप देखिए आपके पास तीन एलिमेंट है, दो एलिमेंट आपको दे रखे हैं ट्रिग्नोमेट्री के ट्रायंगल के, एक एलिमेंट आपको निकालना है। आपने यदि आ, मैं आपको थोड़ा सा बेसिक समझाऊं, यदि आपने हल्का सा भी ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा है तो उसमें आपने एक चीज़ पढ़ी होगी, जैसे गांव में स्कूलों में आपने बचपन में पढ़ा होगा लाल बटा कक्का, RBSE के स्टूडेंट्स, और CBSE के बच्चों ने पढ़ा होगा पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, ठीक है। ये दो कॉन्सेप्ट आपने पढ़े होंगे, ये याद करने का कोई तरीका है, ठीक है। तो ये देखिए लंब कर्ण, इसको कहते हैं परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज, आधार कर्ण बेस हाइपोटेन्यूज, लंब आधार परपेंडिकुलर एंड बेस। तो मैं आपसे कहता हूं कि देखिए साइन थीटा जब आप यूज करेंगे तो एल बाई के या फिर P by H, cos theta में ए बाई के या बी बाई एच, और टेन थीटा जब आप यूज करेंगे तो एल बाई ए या पी बाई बी। ये बेसिक ट्रिग्नोमेट्री है, यदि आप इतना सा भी ध्यान रखते हैं तो लगभग क्वेश्चंस आप कर लेंगे। देखिए यहाँ पर देखिए मुझे हाई ये निकालना है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर निकालना है, एंगल ये दे रखा है, हाइपोटेन्यूज मेरे पास है, तो आप बताइए मैं कौन सा एंगल यूज करूं। तो देखिए साइन थीटा यदि मैं यूज करता हूं तो मुझे परपेंडिकुलर और बेस, परपेंडिकुलर और बेस दोनों की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर तो ये रहा और बेस ये रहा, मेरे पास तो दोनों ही नहीं है। यदि मैं कोस थीटा यूज करता हूँ तो मुझे बेस चाहिए और हाइपोटेन्यूज चाहिए, तो बेस चाहिए और हाइपोटेन्यूज चाहिए, मुझे हाइपोटेन्यूज दे रखा है। यदि मैं टेन थीटा यूज करता हूँ तो मुझे परपेंडिकुलर भी चाहिए और बेस भी चाहिए, परपेंडिकुलर चाहिए और बेस भी चाहिए। तो ठीक है, मैं यहाँ कोस थीटा यूज करता हूँ। देखिएगा cos thirty degree is equal to cos theta क्या है, आधार बटा कर्ण, आधार क्या है एक्स और कर्ण क्या है 200। अब कोस थर्टी की वैल्यू क्या होती है, देखिए कोस थर्टी की जो वैल्यू होती है वो होती है साइन सिक्सटी की वैल्यू के इक्वल, ठीक है। तो साइन सिक्सटी होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये हो जाएगा two x is equal to two hundred root three, तो एक्स हो जाएगा हंड्रेड रूट थ्री, तो ये जो आ जाएगी आपकी हंड्रेड रूट थ्री मीटर, यानी कि जो पतंगबाज जो पतंग उड़ा रहा है वो हंड्रेड रूट थ्री की ऊंचाई पर उड़ा रहा है, ठीक है। यदि इसी में अगला एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं, एक खंबे की ऊंचाई उसकी परछाई के बराबर है, तो उन्नयन कोण क्या होगा?
ठीक है, इंग्लिश मीडियम के बच्चे इसको कहेंगे कि height of a pole is equal to their shadow, then what is the angle of elevation. Just हम लोग ये बात करते हैं कि ये जो है ये पोल है और इसकी जो शैडो है वो ये है, और ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, और एंगल ऑफ एलिवेशन हमसे पूछा गया है थीटा। तो देखिए tan theta is equal to x by x, यानी one, theta is equal to forty five degree. इस तरीके के बेसिक क्वेश्चंस मैं आपको कुछ अच्छे क्वेश्चंस कराता हूँ, कॉन्सेप्ट बेस्ड कुछ टफ क्वेश्चंस कराता हूँ इसमें। ठीक है, एक क्वेश्चन लेते हैं तो आप करके देखिएगा, मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। An aeroplane flying horizontally, an aeroplane flying horizontally one kilometre above the ground. ठीक है, एक एरोप्लेन है वो हॉरिजॉन्टली फ्लाई कर रहा है और वो एक किलोमीटर के का है ग्राउंड से ऊपर है। ठीक है, and makes an angle of elevation 60 degree. After 10 second it makes angle 30 degree. Then find speed of, of an aeroplane in kilometer per hour. ठीक है, आप इस क्वेश्चन को जब करेंगे तो इसमें दो तीन टॉपिक मिक्स कर दिए मैंने, इसमें ट्रिग्नोमेट्री भी आ गई, इसमें आ, आपने टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस भी पढ़ा होगा वो भी आ गया, इसमें सब कुछ आ गया है। देखिए इनमें तीन टॉपिक्स का कॉम्बिनेशन है। यदि मैं आपको ऑप्शन दूं 200 root three kilometre per hour, B 240 root three kilometre per hour, C 200 kilometre per hour and D इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दी। ठीक है, ये कह रहे हैं कि भाई एक हवाई जहाज है जो एक हवाई जहाज है जो एक किलोमीटर एक किलोमीटर ऊपर उड़ रहा है धर पृथ्वी पृथ्वी से, और ये एंगल बना रहा है कितना, एंगल ऑफ एलिवेशन बना रहा है 60 डिग्री। देखिए सबसे पहली एंड प्राइमरी कंडीशन ये है हाइट एंड डिस्टेंस के टॉपिक की कि आपको डायग्राम बनाना आना चाहिए। यदि आपने क्वेश्चन पढ़ के डायग्राम नहीं बनाया या गलत बनाया तो आप क्वेश्चन नहीं कर सकते। ठीक है, मैं आपको एक एक क्वेश्चन को दो दो तीन तीन तरीके से करना बताऊंगा। सबसे पहले कुछ बेसिक क्वेश्चंस ले लेते हैं। ये कह रहा है कि एक एरोप्लेन है, एरोप्लेन यहाँ है, ठीक है, यहाँ है वो जहाज, और ये जहाज एक किलोमीटर ऊपर उड़ रहा है, ठीक है, साठ डिग्री का एंगल बना रहा है। अब ये कह रहा है कि आफ्टर टेन सेकेंड, यानी दस सेकेंड तक इसने फ्लाई किया हॉरिजॉन्टली, दस सेकेंड तक फ्लाई किया और इसने अब एंगल बना लिया थर्टी डिग्री। अब इसका एंगल ऑफ एलिवेशन हो गया थर्टी डिग्री, उन्नयन कोण कितना हो गया तीस डिग्री। हमसे ये पूछा जा रहा है कि इसकी स्पीड कितनी होगी मीटर पर सेकंड में, किलोमीटर पर आवर में। या किलोमीटर पर आवर पूछा है तो हम इसी में आंसर देंगे। तो देखिए दस सेकंड में यदि हॉरिजॉन्टली ये जितना यहाँ से यहाँ जाएगा सेम टू सेम हाइट ये ये वाली लेंथ होगी और ये वाली जो है ये होगी। एक किलोमीटर ये वाला है तो ये भी एक किलोमीटर होगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट है एक हज़ार मीटर, और मैं इसको भी लिख देता हूँ एक हज़ार मीटर। ठीक है, अब आपको देखिए सबसे पहले तो सबसे पहली कंडीशन होती है mathematics में कि किसी भी बड़े से बड़े क्वेश्चन को आप पूरे को मत देखिए, नहीं तो आप सोल्व नहीं कर पाएंगे। सबसे पहला रूल है आप क्वेश्चन को टुकड़ों में पकड़िए। सबसे पहले तो देखिए ना तो आपके पास ये वाला बेस दिया हुआ ना ये वाला दिया हुआ है, आपके पास सिंपली दो ट्रायंगल दिए हैं। मैं आपको इस ट्रायंगल की बात करता हूँ, ठीक है। हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, हमें एक परपेंडिकुलर दे रखा है एक हज़ार मीटर का और एक एंगल दे रखा है सिक्सटी डिग्री का। हम यहीं से इस क्वेश्चन को पकड़ते हैं। आप ले लीजिए, मैं आपको नाम दे देता हूँ इनको A B C D E, इस तरीके से मैं नाम दे देता हूँ। तो देखिए tan sixty degree, tan sixty degree perpendicular B E upon A B, ठीक है, B E upon A B. तो देखिए बी ई क्या है, बी क्या है वन थाउजेंड और ए बी क्या है, ए बी है नहीं, तो ये टेन सिक्सटी कितना होता है रूट थ्री और ये थाउजेंड बाई ए बी, तो ए बी है वो आ गया one thousand by root three metre, यदि मीटर में ले रहे हैं तो ये ठीक है। अब बात करते हैं कि ए बी आ गया one thousand by root three. अब इस चीज़ को आगे लेके चलते हैं, हमारे पास ये आ गया यहाँ पे one thousand upon root three metre.
अब बात करते हैं हम लोग ट्राइंगल, इस बड़े वाले ट्राइंगल, ठीक है। अब इस बड़े वाले ट्राइंगल में क्या करेंगे, बड़े वाले ट्राइंगल में हम लेंगे टेन थर्टी डिग्री, ठीक है। टेन थर्टी डिग्री में ये वाला ट्राइंगल यूज होगा और परपेंडिकुलर है इसका सी डी। लेकिन देखिए इस इस बड़े वाले ट्राइंगल को जब आप यूज करेंगे तो इसका जो बेस है वो होगा ए सी। तो देखिए सी डी और ए सी को आप कैसे लिखेंगे, ए सी को A B plus B C, ठीक है। तो टेन थर्टी होता है one by root three, one by root three, और सी डी कितना है, सी डी आपका है वन थाउजेंड, ए बी कितना है, ए बी, ए बी आ गया आपका कितना, आ, ये आ गया आपका one thousand by root three, ठीक है। आप सिंपली यदि इसको इस तरीके से सोल्व करना चाहते हैं कि one by root three C D, C D कितना है वन थाउजेंड और ए सी कितना है, ए सी को आप अभी ए सी रहने दीजिए, तो ए सी इक्वल टू आ जाएगा वन थाउजेंड रूट थ्री, ठीक है। अब ए सी जो है A B plus B C, तो ए बी कितना है, A C, A B plus B C, A B plus B C is equal to one thousand root three. तो ए बी कितना हो गया, ए बी है one thousand by root three plus B C one thousand root three, और बी सी कितना आ गया one thousand root three, one thousand by root three, ये हो जाएगा कितना B C is equal to three thousand minus two thousand upon root three becomes two thousand by root three. आप ध्यान दें ये जो बी सी आया है, बी सी ये आया है two thousand by root three, बस इसी की हमें ज़रूरत थी। कारण क्या था कि प्लेन ई पॉइंट से फ्लाई करके और डी पॉइंट तक 10 सेकंड में पहुंचा, टाइम हमारे पास था, डिस्टेंस हमारे पास आ गया। और हमने यदि हल्का सा भी दसवीं क्लास में पढ़ा हो तो आपने स्पीड is equal to पढ़ा होगा डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी स्पीड चाल बराबर दूरी बटा समय, और दूरी कितनी है 2000 बाई रूट थ्री, समय कितना है 10 सेकंड। लेकिन ये आया है मीटर पर सेकंड में, ये किस में आया है मीटर पर सेकंड। और आपने एक चीज़ और पढ़ी होगी, यदि आपने हल्का फुल्का यदि बचपन का याद हो कि यदि किलोमीटर पर आवर में दिया हो और मीटर पर सेकंड में चेंज करना हो तो हम लोगों को कहा जाता था कि फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करो। वो इसलिए कहा जाता था कि एक किलोमीटर और एक वन आवर, देखिए एक किलोमीटर में हज़ार मीटर और वन आवर में छत्तीस सौ सेकेंड, आप इसे कट करेंगे तो ये हो जाता है फाइव बाई एटीन के इक्वल है।
मीटर पर सेकंड में दिया हो और किलोमीटर पर आवर में निकालना हो तो देखिए हम लोग ये करते थे कि one by one thousand upon one by three six double zero, ये हो जाता था eighteen by five kilometre per hour और ये मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, किलोमीटर पर आवर में निकालना है। मेरे पास मीटर पर सेकंड में आया है, ये मीटर पर सेकंड में आया है और मुझे किलोमीटर पर आवर में निकालना है, तो हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे दो हज़ार upon root three into ten, ठीक है, और into eighteen by eighteen by five, ठीक है। जब आप इसे सोल्व करेंगे तो ये सोल्व होके आपके पास आ जाएगा two thousand upon root three into ten into eighteen by five. जब आप इसे सोल्व करेंगे root three two forty root three kilometre per hour, यानी दो सौ चालीस root three kilometre per hour, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन और लेते हैं हाइट एंड डिस्टेंस का। देखिए वैसे तो सैकड़ों क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं एक नॉर्मल कंसेप्ट के बेस पे, हम एक छोटा क्वेश्चन और लेते हैं। चलो इसको हिंदी में लिखते हैं। हिंदी में इसको लिखते हैं कि एक मीनार की, एक मीनार का बिंदु ए से, ठीक है, एक मीनार का बिंदु ए से उन्नयन कोण, मीनार का उन्नयन कोण का मतलब मैं चोटी से बात कर रहा हूं, ठीक है। एक मीनार का बिंदु ए से उन्नयन कोण <coughs> तीस डिग्री है। यदि मीनार की तरफ बीस मीटर चला जाए जाए तो उन्नयन कोण साठ डिग्री हो जाता है। तो मीनार की ऊंचाई बताइए, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको मीनार की ऊंचाई से रिलेटेड बात करूं तो सबसे पहले हमें इसका डायग्राम पिक्चर बनानी होगी। ये कह रहा है कि भाई एक मीनार है और पॉइंट ए से, बिंदु ए से उन्नयन कोण इसका तीस डिग्री है, ठीक है। ये कह रहे हैं मीनार की तरफ हम लोग बीस मीटर चलें, यानी यहाँ यहाँ मैं बी पॉइंट मान लेता हूँ और इस डिस्टेंस को मैं बीस मीटर मान लेता हूँ, और ये कह रहे हैं कि भाई यहाँ से इसका एंगल सिक्सटी डिग्री में कन्वर्ट हो जाता है और हमें हाइट चाहिए।
ठीक है, ये हाइट चाहिए। ठीक है, सबसे पहले हम इसे x मान लेते हैं। ओके, अब देखिए पहला सॉल्यूशन मैं इसको, यदि मैं ट्रेडिशनली इस क्वेश्चन को सोल्व करूं तो सबसे पहले देखिएगा कि आपके पास एक इंटरनल ट्रायंगल है, ये वाला 60 डिग्री एंगल वाला। ठीक है, आप नाम दे दीजिए ए बी, यहाँ पे सी, यहाँ पे डी। ठीक है, आप लिखेंगे टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी डिग्री, ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर है एच अपॉन बेस है एक्स, और टेन सिक्सटी होता है कितना, root three is equal to h, तो h is equal to sorry root three is equal to h upon x, तो h is equal to root three x, h h is equal to root three x. ठीक है, देखिए टेन सिक्सटी जब आप लिखेंगे यहाँ पे तो ये हो जाएगा टेन सिक्सटी क्या होता है, मैंने आपको बताया कि लंब बटा आधार, तो लंब है क्या एच, आधार क्या एक्स, तो लंब एच अपॉन आधार एक्स, तो root three h by x, h equal to root three x. Okay, अब बात करते हैं नेक्स्ट की, ट्राइंगल नंबर, ये जो थर्टी डिग्री वाला ट्राइंगल है इसकी बात करते हैं। Tan thirty degree, tan thirty degree, tan thirty degree में क्या होगा, टेन थर्टी में जो बेस आएगा वो आएगा ट्वेंटी प्लस एक्स। ठीक है, तो बेस आएगा, परपेंडिकुलर वही रहेगा और बेस आएगा ट्वेंटी प्लस एक्स, ये वाला एक्स। ठीक है, तो टेन थर्टी हो गया one by root three h by twenty plus x. ठीक है, अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा root three h is equal to twenty plus x. ठीक है, root three h is equal to twenty plus x, और एक्स देखिए एच की वैल्यू जो है वो आप लिख सकते हो root three x, root three x, root three और यहाँ पे root three x is equal to twenty plus x. ठीक है, तो यहाँ पे देखिएगा ये हो जाएगा three x is equal to twenty plus x, तो ये हो जाएगा x is equal to x, देखिए रूट थ्री एक्स, ये हो जाएगा root three into root three. आप x को h के फॉर्म में लिख लेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप x जो है x is equal to आ जाएगा h by root three, इसको ऐसे यूज करिए, x को h by root three, और यहाँ से आ गया है tan thirty h by twenty plus x, इसको इधर सोल्व करते हैं, tan thirty is equal to h upon twenty plus x, ये हो जाएगा one by root three h by twenty plus x, तो ट्वेंटी प्लस एक्स इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, twenty plus x is equal to root three h, x की जगह आप रख दीजिए एच बाई रूट थ्री, तो twenty plus h by root three is equal to root three h. ठीक है, तो आप देखिए इसको उधर ले जाइए, root three h minus h by root three, Root three h minus h by root three is equal to twenty. तो इसके देखिए three h minus h upon root three is equal to twenty, तो ये हो जाएगा two h is equal to twenty root three, तो एच आ गया टेन रूट थ्री मीटर। देखिए हाइट जो आ गई वो आ गई ten root three, ten root three metre, ठीक है। इसी क्वेश्चन को हम लोग दूसरे प्रोसीजर से यानी दूसरे तरीके से शॉर्ट में समझना चाहें तो सबसे पहले आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि देखिए सबसे पहले आप देखिए टेन के तीन एंगल्स के लिए कुछ एक थ्योरी जनरेट करते हैं, उसके बाद इसकी शॉर्टकट बनाते हैं। देखिए कुछ लोग कहते हैं कि भाई डी बराबर h cot theta one minus cot theta two, ये शॉर्ट ट्रिक भी है, ठीक है। और आपको हाइट निकालनी है तो अब h बराबर हो गया क्या, d upon cot theta one minus cot theta two, ठीक है। इसमें रख लीजिए आप और रख के सोल्व करिए। देखिए h बराबर d कितना है, डिस्टेंस कितनी चला बीस, कोट थीटा वन यानी कोट थीटा वन, देखिए कोट थीटा यानी कोट थर्टी, इसको रख देते हैं cot thirty minus cot sixty, h बराबर ट्वेंटी अपॉन, अब कोट थर्टी कितना होता है टेन सिक्सटी के इक्वल, और टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, और cot sixty tan thirty one by root three, तो आप कितना आ जाएगा ट्वेंटी अपॉन, ये हो जाएगा three minus one upon root three, ये रूट थ्री ऊपर twenty root three by two यानी टेन रूट थ्री मीटर। ये हो गया इसका मेथड नंबर सेकंड, ये था इसका मेथड नंबर फर्स्ट। इसको हम लोग कम से कम पांच तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। एक तरीका और लेते हैं इसका, मैं आपको एक हल्का सा एक थ्योरी जनरेट करता हूँ इसी क्वेश्चन के लिए। देखिए आप इसे ध्यान से देखिएगा, यदि मैं थर्टी डिग्री की बात करता हूँ यानी टेन थर्टी डिग्री की बात करता हूँ, देखिए tan thirty degree, tan thirty degree का मतलब होता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। मैं इसको x upon root three x लिख सकता हूँ, ठीक है, मैं शॉर्टकट बता रहा हूँ, थोड़ा लिख सकता हूँ। तो यानी कुल मिला के यदि मैं एक ट्रायंगल जनरेट करूँ और मैं ये लिखना चाहूँ कि ये थर्टी डिग्री है तो मैं ये लिख सकता हूँ। इसको कुछ इस तरह बना लेते हैं। यदि मैंने यहाँ थर्टी डिग्री लिखा तो ये हो जाएगा परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा x और बेस हो जाएगा रूट थ्री एक्स। दोस्तों हम लोगों ने एक चीज़ जानी होगी कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर इज इक्वल टू, यदि आप परपेंडिकुलर का स्क्वायर हिंदी में आपने सुना होगा, इंग्लिश में सुना होगा, हाइपोटेन्यूज का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ये सुना होगा। ये बहुत, यानी हिंदी में कहेंगे तो इसको कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल टू आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये सुना होगा। तो देखिए मुझे कर्ण निकालना है और कर्ण निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज का square is equal to root three x का होल स्क्वायर प्लस एक्स का होल स्क्वायर, यानी कि ये हो जाएगा three x square plus x square यानी फोर एक्स स्क्वायर, यानी h is equal to root over four x square is it means two x, यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स। शुरुआत में थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा होगा, इसका एक बहुत अच्छा वो निकल के आएगा। यदि 60 डिग्री एंगल की बात की जाए, 45 की ले लेते हैं, 45 डिग्री की बात की जाए 10 में, तो इसको हम लिख सकते हैं टेन फोर्टी फाइव होता है कितना, वन, वन होता है, और मैं इसको वन बाई वन भी लिख सकता हूँ और इसको एक्स बाई एक्स भी लिख सकता हूँ। तो ऐसे केस में हम लोग इसको भी एक्स लिख देंगे, इसको भी एक्स लिख देंगे, और ये क्या हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा रूट टू एक्स। देख लीजिए आप, x square x square x square x square two x square, x square का वो ब्रैकेट से बाहर आ जाएगा, और 60 डिग्री की यदि बात करें तो ये हो जाएगा टेन सिक्सटी होता क्या है रूट थ्री, इसको मैं वन लिख सकता हूँ तो इसको लिख सकता हूँ root three x upon x, ठीक है। तो आप कुल मिला के इसको ऐसे लिख सकते हैं कि ये हो जाएगा परपेंडिकुलर रूट थ्री एक्स और ये एक्स और ये हो जाएगा टू एक्स, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को इस टॉपिक में यदि हम लगाएं, इस कॉन्सेप्ट को इस टॉपिक में लगाएं तो देखो कैसे निकल के आता है इसका सॉल्यूशन। इसका सॉल्यूशन ऐसे निकल के आएगा दोस्तों, देखो ये क्वेश्चन बहुत कम टाइम में हो जाएगा। जैसे सपोज करिए ये कह रहा है कि पहले तो हम लोग इस पूरे डायग्राम को बना लेते हैं, ये एंगल है 30 डिग्री, ये एंगल है 60 डिग्री, ये 20 मीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। अब देखिए 60 डिग्री के लिए आप देखिए ये हो जाएगा रूट थ्री एक्स और ये एक्स, यानी ये तो है रूट थ्री एक्स और ये है एक्स, इसकी बात ठीक है, ये तो रूट थ्री एक्स और एक्स। और टेन थर्टी डिग्री के लिए देखिए ये तो एक्स है और ये रूट थ्री एक्स है, यानी ये पूरा का पूरा तो है रूट थ्री एक्स और ये कह रहा है ये एक्स, ये वाला एक्स, लेकिन ये एक्स तो मान लो इसको एक्स कहें, यदि ये एक्स है और ये रूट थ्री एक्स है, यानी सेम परपेंडिकुलर तो हो नहीं सकते अलग अलग, तो हम लोग क्या करेंगे, एक काम करते हैं, रूट थ्री एक्स और एक्स है, इसमें से ये जो है ना यहाँ तक का ये हो जाएगा, यहाँ की जो डिस्टेंस है ये तो कितनी है ट्वेंटी और ये है रूट थ्री एक्स, तो यहाँ वाली जो डिस्टेंस है वो क्या हो गई रूट ये।